नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर padtal दुनिया भर की। हमारा पड़ोसी देश pakistan लगातार सुर्खियों में बना हुआ है, लगातार वहां विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं और इसकी वजह सबसे बड़ी कि वहां पर जो विपक्ष में बैठे नेता हैं Imran khan, पूर्व प्रधानमंत्री, उनके ऊपर जिस तरह से मामले बनाए गए, पूरी दुनिया ने देखा जिस तरह से उनकी गिरफ्तारी हुई और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट से उन्हें राहत मिलती है, उनकी पत्नी को राहत मिलती है। लेकिन ये सब जब चल रहा है उस समय सबसे बड़ा सवाल ये है कि अगर pakistan में राजनीतिक अराजकता आएगी जिसकी आहट दिखाई दे रही थी, तो क्या यह भारत सहित तमाम देशों के लिए एक शुभ संकेत होगा? इस पर हम चर्चा करेंगे। और दूसरा मुद्दा, एक अहम चुनाव एक अहम देश में जो हो रहा है, Turkey में। Turkey एक ऐसा देश है जो एशिया को यूरोप से जोड़ता है, एक ऐसा देश है जो लगातार यूक्रेन युद्ध के समय से मध्यस्थता कराने वाला देश है। यहां पर पार्लियामेंट इलेक्शन और प्रेसिडेंशियल इलेक्शन दोनों अलग-अलग होते हैं। इस समय प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में एर्दोगान आगे तो चल रहे हैं, लेकिन उन्हें 50% नहीं मिले हैं, यानी दोबारा से होगा चुनाव। और इसकी क्या वजहें हैं, इस पर हम बात करेंगे Prabir Purkayastha से। प्रबीर, आज सबसे पहले हम चलते हैं अपने पड़ोसी देश pakistan की तरफ। ये नक्शा है pakistan का और इसमें हमने दिखाने की कोशिश की है इस नक्शे पे कि कहां-कहां विरोध प्रदर्शन चल रहे हैं। हम लगातार बात कर रहे हैं कि pakistan में जो राजनीतिक स्थिति है वो बहुत तेजी से खराब हो रही है। जिस तरह से वहां पर Imran khan की गिरफ्तारी, सुप्रीम कोर्ट और वहां की सरकार, ये दरअसल pakistan में चल क्या रहा है और सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं कंट्रोल कर पा रहा है?
पहली बात तो सुप्रीम कोर्ट पे आए, सुप्रीम कोर्ट कंट्रोल करने का तो उसका काम नहीं है, उसका तो काम है फैसला देना। तो उसकी इंटरवेंशन से Imran khan को कम से कम ज़मानत मिली है, वो इस वक्त जेल के बाहर है। और जिस तरह से आप जो कह रहे हैं कि तेज़ी से हालत बिगड़ता जा रहा था, उसमें एक टेम्परेरीली अभी अभी के लिए कम से कम अस्थाई तौर पे हो, अस्थाई तो बात की बात है, पर यह है कि ये टकराव में थोड़ी सी उसकी टेम्परेचर कम हुई है।
अस्थायी तौर पे, हम्म।
तो मैं कहूँगा कि चाहे आर्मी की तरफ से जो बोलने वाले हैं, इसका मतलब इस वक्त नवाज शरीफ का और भुट्टो साहब की जो सरकार है, जरदारी की जो सरकार है, ये दोनों पार्टियों ने मिल के सरकार बनाए हैं और ये सही है, इसके पीछे pakistan मिलिट्री का हाथ है,
पूरी pakistan की सेना इसका समर्थन कर रही है, तकरीबन सरकार बनाई उन्होंने है।
समर्थन कर। हाँ, उन उनके वजह से ये सरकार बना, नहीं तो ये लोग एक साथ भी नहीं आ सकते थे।
जी।
तो ये जो चीज़ है, तो इसमें आर्मी का टकराव अगर pakistan के जनता के साथ साथ सीधा साधा टकराव होता है, Imran khan जिसका नेतृत्व कर रहे थे इस वक्त, तो वो देश के लिए अच्छा नहीं होता। और pakistan में अगर अस्थिरता पैदा होती है इस बड़े पैमाने पे और आर्मी के हाथ से भी बाहर अगर चला जाता, अगर ये संभावना होती, तो भूलना नहीं चाहिए ये एक न्यूक्लियर पावर देश है, नाभिकीय अस्त्र है इनके पास, और अगर इस अस्त्र किसी अस्त्र किसी गैर हाथ में पड़ जाए, ऐसे हाथ में पड़ जाए, तो किसी के खिलाफ इस्तेमाल हो सकता है।
हम्म।
और हमारे पड़ोसी देश है, हमको भी खतरा है, ईरान के लिए खतरा है, अफगानिस्तान के लिए खतरा है।
भारत के लिए भी खतरा हो सकता है। जी।
इसीलिए जो दूर बैठे हैं उनको लगता है कि हम रस्सी इधर उधर खींचे, कुछ वहाँ पर नृत्य हो, उसमें हमसे कोई हमारा तक आँच नहीं पहुँचेगा, पर इस इलाके के लिए ये खतरनाक है। तो मैं समझता हूँ कि Imran khan की जिस तरह से गिरफ्तारी गई गई की गई, जिसकी काफ़ी चर्चा हो रही है,
मतलब यहाँ तक कि वो कोर्ट के अंदर उनको कमरे में बंद करके बैठना पड़ा कि बाहर निकलेंगे फिर गिरफ्तार हो जाएंगे, ये जो पूरा माहौल बना।
तो उसको तो अंदर से ले आए खींच के, मिलिट्री पैरामिलिट्री फोर्स कहिए, जो भी कहिए, रेंजर्स कि उस तरह से उनको गिरफ्तार करके ले गए, आर्मर्ड व्हीकल पे ले गए, ठीक है ना, उनका दृश्य तो सबके सामने है।
जी। हम्म।
पर सवाल उसकी नहीं है कि उनको ये लगा था कि आर्मी के सामने इस तरह से चैलेंज नहीं खड़ा कर कर पाएंगे pakistan की जनता। पर Imran khan के गिरफ्तारी के बाद उनके समर्थकों ने जिस तरह से हर जगह पर लिया और सेना को सेना को कुछ हद तक पीछे हटना पड़ा, क्योंकि सेना करने दिया उनको, क्योंकि अगर टकराव होता लोग मरते उसमें, और अगर लोग मरते तो ये आग जो जल रही थी वो आग और भी उभर सकती थी।
सेना को भी निशाने पे लिया, तमाम जगहों पर विरोध प्रदर्शन हुए। जी। बड़े पैमाने पर। हम्म। जी।
तो उसको देखते हुए मैं कहूँगा उस वक्त आर्मी एक कम से कम ये भूमिका अदा की कि सरासर आक्रामक रूप धारण नहीं किया। एक तो ये है, और सुप्रीम कोर्ट जो फैसला से लगता है कि एक कम वक्त मिला है, क्या बातचीत हो सकती है।
हम्म।
मैं कहूँगा एक तो नाटक चल रहा है रंगमंच पे, उसमें एक दूसरे को गाली दे रहे हैं, बहुत सारी चीज़ कह रहे हैं सरकार की तरफ से।
जी। हम्म। 9 मई के लिए दोनों ही लोग दूस, एक दूसरे को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं।
ये तो अलग बात है, मैं सरकार को, सरकार के लोग गाली दे रहे हैं जुडिशियरी को, ठीक है ना।
जी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट, pakistan का सुप्रीम कोर्ट बहुत तगड़े निशाने पर है इस समय।
हाँ, तो ये जो है निशाना सचमुच निशाना है या रंगमंच पे जो खेल हो रहा है अलग है, असली खेल अलग है, ये हमें नहीं मालूम। तो मैं ये कहूँगा कि तीनों तरफ से
जी।
आर्मी, भुट्टो शरीफ की सरकार और Imran khan की पार्टी, तीनों तरफ़ से एक कम से कम एक वक्त दिया सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुना के, ताकि एक यथास्थिति या स्टेटस को आंटी में जाने का संभावना है।
जी। जी।
केस तो Imran khan के लगातार चल ही रहे,
हाँ, लेकिन लग, हाँ, फिलहाल लग नहीं रहा कि Imran khan के लिए आगे का रास्ता आसान होने वाला है जिस तरह से।
पर उनको गिरफ्तार करना भी आसान नहीं है, ये कम से कम साफ हो गया ना। तो ये भी एक बड़ी जीत एक हिसाब से Imran khan को का, पार्टी Imran khan की जीत माननी पड़ेगी, क्योंकि उसको छूना इतना आसान नहीं था जो इन्होंने शायद सोचा था, ये भी साबित हो।
जी। जी। कि तमाम जगह क्रश कर देंगे, सब कुछ कर देंगे, तो विरोध हुआ ही। और मुझे लगता है लगातार ये जो इलाके हैं यहाँ पर विरोध अभी चल ही रहा है, चाहे इस्लामाबाद हो चाहे कराची हो, जितने प्रमुख pakistan के शहर हैं।
अब और आर्मी को सरासर चैलेंज करना, जनता सड़क पे आके आर्मी को चैलेंज कर रहा था, तो वो दस,
हम्म, और उसमें महिलाओं की भी फोटोज और वीडियोस हैं जो सीधे सीधे आ रही हैं।
तो इसीलिए मैं समझता हूँ ब्रिंक एकदम जो है ब्रिंक ऑफ डिजास्टर में जो थे उससे थोड़ी सी पुल बैक हुई है। इसके बाद क्या होगा, होपफुली शायद ये लोगों की बुद्धि जाग उठे, अच्छी बुद्धि जाग उठे और किसी ना तरह किसी भी तरह इस चीज़ को उस रास्ते में ना ले, ना ले, ले जाए जिस पे आम टकराव, आम जनता की टकराव मिलिट्री के साथ होती है।
जी। हम्म। जी। इस पे निश्चित तौर पे हम नज़र बनाए रखेंगे। और पड़ोसी देश है, अगर वहाँ परेशानी रहेगी तो सरहद पार परेशानी आने में टाइम नहीं लगता। जी।
ख़ास तौर से जब न्यूक्लियर वेपन्स उस देश के हाथ में हो तब सिर्फ हमारे लिए नहीं, दुनिया के लिए भी खतरा है।
पूरी दुनिया के लिए संकट है। जी। प्रबीर, pakistan के बाद अब हम चलते हैं Turkey की तरफ, Turkey. यहाँ पे प्रेसिडेंशियल इलेक्शन अभी भी चल रहे हैं, पार्लियामेंट्री इलेक्शन हो चुके हैं और ये जो नक्शा है ये दरअसल है प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का। आप थोड़ा सा ये बताइए कि ये जो रस्साकशी चल रही है यहाँ पर, यहाँ के जो सबसे ताकतवर नेता हैं उनको अभी मिला है 49.05, 50% वोट के बिना वो यहाँ पर नहीं बन सकते राष्ट्रपति। एर्दोगान के बारे में बात कर रही हूँ मैं। और उनकी जो टक्कर है, जिस तरह से, क्या ऐसा हुआ कि इतने कम मार्जिन से वो पीछे रह गए, अब दोबारा इलेक्शन होगा?
चुनाव एक ही साथ हुए हैं, पर पार्लियामेंट के लिए भी वोट पड़े हैं, प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में भी वोट पड़े हैं। और सबसे पावरफुल इस वक्त Turkey में जो होता है वो प्रेसिडेंट होता है, और प्रेसिडेंट इस वक्त एर्दोगान 50% क्योंकि वोट हासिल नहीं कर पाए तो उनको किलजारगुलू के साथ उनका टक्कर होगा।
जी।
सिर्फ दो ही कैंडिडेट रहेंगे, तीसरा चौथा जो है उनको इस इस पे अगले चुनाव के अगले चरण में वो हट जाएंगे।
उनके बीच अब लड़ाई नहीं है। जी।
तो सरासर दोनों के बीच में होगा, मतलब एक को 50 से ज़्यादा वोट मिलना ही।
मिल मिल ही जाएगा। हम्म।
और क्योंकि एर्दोगान थोड़ा से ही पीछे रह गए पचास परसेंट से। दूसरी जो उनका सबसे ज़्यादा करीब है, उनको करीब पैंतालीस प्रतिशत से कुछ थोड़ा ज़्यादा मिला है। तो ये जो है अब डिपेंड करता दो और पार्टियों पे, एक जो कि राइट विंग है और ओगान।
जी। हम्म जिसका नाम है ओगान, जो एंटी कुर्द पार्टी है।
एंटी कुर्द सिर्फ़ नहीं, बहुत ही राइट विंग पार्टी है, ठीक है।
जी।
और ये भी है कि अगर वो समर्थन करता है किलजरग्लू को, तो जो कुर्दिश इलाके में जो वोट उनके लिए पड़ा है वो शायद उनके पास नहीं आएगा। और क्योंकि इसका एक बड़ा अच्छा सेक्शन वो कुर्दिश इलाके से उनको वोट मिला है, जो आप देख सकते हैं इस इलाका है, आप देख सकते हैं ये जो इलाका है, एक कुर्दिश वोट यहाँ पर काफ़ी है।
ये सारा इलाका। जी। जी।
और इनको जो दूसरे जगह से जो वोट मिला है इस इलाके से, ये एक हिसाब से पुराना समृद्ध इलाका है और इसका काफ़ी कहेंगे रुझान यूरोप की प्रति है। और यहाँ पर नेटो भक्ति जो इनकी प्रतिद्वंदी है एर्दोगान की, उनमें काफ़ी दिखाई पड़ता है।
हम्म।
उन्होंने एक स्टेटमेंट वगैरह भी दिया है कि हमारा डेमोक्रेसी, नेटो, अमेरिका, इनके साथ, यूरोप के साथ हमें जुड़ना चाहिए।
हाँ बिल्कुल, ये उसी से सटे हुए पूरे इलाके भी हैं।
हाँ, आप जानते ही है कि इस्तानबुल जो इलाका है, इसको ये सबसे कह सकते हैं करीब है इलाका, और बहुत यूरोपीय इन्फ्लुएंस यहाँ पर रहता है।
जी। हम्म हम्म।
आप जो कह रहे हैं बिल्कुल सही है, इधर यूरोप है तो और इधर है आपका Turkey जो एशिया में आता है।
जी। जी। जी।
तो ये जो स्थिति है इस पे ये दिखाता है कि इनकी प्रतिद्वंदी के लिए एक संकट है।
हम्म।
अगर वो राइट विंग का वोट माँगता है तो ये यहाँ से वोट चली जाएगी, अगर राइट विंग का वोट नहीं लेता है तो उसकी वोट बढ़ नहीं सकता,
हम्म। क्योंकि तकरीबन पाँच फ़ीसदी बता रहे थे कि उनको पीछे हाँ।
पीछे है वो चार साढ़े चार परसेंट पीछे है।
जी।
तो इसीलिए इनके लिए संकट जो है इसको देखते हुए, और क्योंकि थोड़ा सा ही मार्जिन है उसको देखते हुए लगता है एर्दोगान यहाँ पर प्रेसिडेंट बनेंगे, पर उनके पास बहुमत जो है पार्लियामेंट में नहीं है।
बनेंगे। ये जो आप बता रहे हैं ये बहुत दिलचस्प बात है और मुझे लगता है ये भारतीय दर्शकों के लिए थोड़ी सी अजीब सी बात होगी कि एक व्यक्ति जो प्रेसिडेंट के लिए जा रहा है उसकी पार्लियामेंट में ही उतना बहुमत नहीं है। तो ये है जो पार्लियामेंट के रिजल्ट्स हैं, जो बता रहे हैं कि Turkey की जो पार्लियामेंट है उसका जो रिप्रेजेंटेशन है, इसमें जो येलो है वो एर्दोगान की पार्टी है, बाकी और आ, कई पार्टियाँ हैं जो अपना रिप्रेजेंटेटिव दे रही हैं यहाँ पर।
तो यहाँ पर जो दो चीज़ है जो आप कह रहे हैं, बहुत जगहों पे है, फ्रांस में भी प्रेसिडेंट पार्लियामेंट का लीडर नहीं है, अमेरिका में तो ख़ास तौर से है कि कांग्रेस
हम्म। हालाँकि अमेरिका में दो ही पार्टियाँ दो ही पार्टियों के बीच।
नहीं, वो अलग बात है। आप पार्लियामेंट्री सिस्टम, प्रेसिडेंशियल सिस्टम की बात कर रही है तो हमारे यहाँ पार्लियामेंट प्राइम मिनिस्टर को चुनता है और प्रेसिडेंट एक हिसाब से उतना पावरफुल पोजीशन नहीं है, प्राइम मिनिस्टर ही गवर्नमेंट का, सरकार का हेड है।
जी।
पर अगर फ्रांस में जाए, वो कहीं बीच में है अमेरिका और हिंदुस्तान का, अमेरिका में प्रेसिडेंट चलाता है, कांग्रेस कानून पास करता है, बजट पास करता है। तो ये इन दोनों का सम्मिश्रण है, जहाँ पर प्रेसिडेंट का तो पावर इस वक्त ज़्यादा है, पर पार्लियामेंट की पावर्स भी है और कम से कम जो कहेंगे इकोनॉमिक बजट वगैरह जो वो पास करते हैं।
जी।
तो इसीलिए इसका भी और कानून पास करते हैं जिसकी अहमियत है। तो ये अगर देखें तो
जी।
इसमें कॉम्प्लेक्स सिचुएशन ये है, अगर आप इस चीज़ को देखें तो एर्दोगान काफ़ी कंफर्टेबल स्थिति में है, उसके मुख्य प्रतिद्वंदी काफ़ी पीछे है और इसीलिए इसको देखते हुए लगता है कि इस इलेक्शन में एर्दोगान थोड़ा पहले से पीछे आए हैं।
जी।
तो इसको देखते हुए लगता है कि इस चुनाव में एर्दोगान के पावर घटी तो है, इस पर कोई दो राय नहीं, पहले जितना इनका अधिपत्य था चुनाव के बाद वो अब नहीं रहेगा, पर इसमें भी कोई दो दो राय नहीं है कि वो प्रेसिडेंट बनेंगे।
जी।
इस पर काफ़ी संदेह था कि आप प्रेसिडेंट बन पाएंगे नहीं, ये प्रेसिडेंट बनने वाला है मेरे ख्याल से साफ।
इससे पहले कि हम जाएं, क्योंकि ये पूरे इलाके में भीषण भूकंप भी देखा था, मैं आपसे जो जानना चाहती हूँ कि एर्दोगान की जीत का मतलब इस पूरे इलाके के लिए क्या है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि यूरोप इधर है, उस तरफ रूस है, ये हमारा ब्लैक सी है जो बहुत ही अहम सूत्र है रूस के लिहाज से और बाकी इलाके से। एर्दोगान की जीत यानी क्या?
देखिए, Turkey का भूमिका इस पूरे एशिया यूरोप के मानचित्र में यह है, एक हिसाब से ब्रिज है यूरोप और एशिया के बीच में। तो ये तो पहली बात है।
जी, ये जो पूरा इलाका दिख रहा है हमको।
तो ये हाँ, ये जो है आपका वो इलाका इसका ब्रिज है और इस्तानबुल शहर जो है वो यूरोपीय शहर एक हिसाब से है अगर जाते जा जाते हैं, क्योंकि वो कॉन्स्टेंटिनोपल नाम से जो पुकारा जाता वो यहाँ पर है।
जी।
तो इसीलिए इनका यूरोप और एशिया दोनों में इनकी चलती थी और अभी भी इन्फ्लुएंस है। हालांकि यूरोप की इन्फ्लुएंस Turkey पे उनका ऑटोमन एम्पायर ख़त्म होने के बाद है। ये मत भूलिएगा, ऑटोमन एम्पायर कॉन्स्टेंटिनोपल इस्तानबुल में केंद्रित था। यूरोपीय एक बहुत बड़ा हिस्सा उसके पास था, एशिया के वेस्ट एशिया इन सब का एक बहुत बड़ा हिस्सा था और नॉर्थ अफ्रीका भी एक बहुत बड़ा हिस्सा टर्किश ऑटोमन एम्पायर के पास था। तो ये जो एम्पायर का अवशेष इस वक्त Turkey है, उन्होंने भूले नहीं है उनकी इतिहास, पर हकीकत तो है कि अब एशियाई ताकत है और यूरोप में उसको घुसने नहीं दिया जा रहा है।
जी।
वेस्टर्न यूरोप करीब करीब कह चुका है आप हमारे हिस्सा नहीं है, हालांकि ये नेटो के पार्ट है।
कि हमें
ये आप जो ब्लैक सी की बात करिए, ख़ास इसका अहमियत ये है कि रशिया की जो सेवास्टोपोल नेवल बेस है वो एक ही वार्म वाटर पोर्ट है उनके पास। वार्म वाटर मतलब बर्फ़ नहीं जमता, तो इनकी नहीं तो हाँ, तो नॉर्थ सी का जो पोर्ट है जिसमें अब इस वक्त नहीं जा रहे हैं, वो बर्फ़ जम जाती है तीन चार छः महीना, उसको आइस ब्रेकर जहाज होते हैं उसको साफ करते हैं जिसके ज़रिए जहाज वगैरह जा सकते हैं।
बर्फ नहीं जमती, गर्म पानी का।
तो सेवास्टोपोल इनके लिए बहुत अहमियत रखती है क्योंकि यहाँ से निकल के ये मेडिटेरेनियन जो है उस पर ये यहाँ आते हैं, मेडिटेरेनियन सी पे आते हैं और देखते हैं आपका सीरिया की जो जगह है उसमें रूस की जो जहाज़ें हैं, इसीलिए वहाँ आ पाती है क्योंकि वो ब्लैक सी से मेडिटेरेनियन सी तक आती है और अटलांटिक ओशन के अंदर भी जा सकती है।
जी। जी।
मेडिटेरेनियन का कनेक्शन अटलांटिक से है, तो इसीलिए सेवास्टोपोल यूक्रेन, क्राइमिया, इसकी इतनी अहमियत है।
जी जी जी। हम्म।
और उसमें Turkey एक खास बड़ा प्लेयर इसीलिए है कि Black Sea to Mediterranean Sea की जो एक्सेस है उसको वो कंट्रोल करता है।
जी, ये तो हुई ज्योग्राफी, पूरे इलाके को समझने के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि ये जो चुनाव है एर्दोगान जिसमें अभी बढ़त बनाए हुए हैं, इसका इसमें क्या मुद्दे थे? और हम सब ने देखा था कि जो भीषण भूकंप आया था सीरिया और Turkey जिससे बहुत प्रभावित हुए थे, क्या उसका कोई असर इन चुनाव में दिखाई दिया, प्रचार में दिखाई दिया?
देखिए, इकोनॉमी तो इस चुनाव में एक मुख्य भूमिका अदा कर रही थी, इसमें कोई दो राय नहीं है। पर जो मुद्रास्फीति बहुत ही ख़राब स्थिति में था तो वो धीरे धीरे कम हुआ है, अभी भी काफ़ी है, पचास प्रतिशत कह रहे मुद्रास्फीति इन्फ्लेशन वहाँ पर है, पर कभी कम हुए हैं। और रूस का तेल, रूस का खाना वगैरह जो आ रहे हैं उसके वजह से Turkey का कुछ हद तक एक आर्थिक स्थिरता मिली है। तो इसीलिए उनका रुझान नेटो के प्रति नहीं पर रूस के साथ ज़्यादा है इस वक्त, वो देखने को मिल रहा है।
और उसमें एर्दोगान एक नेता के तौर पे उन्हें दिखाई दे रहे हैं।
बिल्कुल, इस पर कोई दो राय नहीं कि Turkey नेटो से इंडिपेंडेंट एक रोल प्ले कर रहा है और स्वीडन, नॉर्वे को नेटो में घुसने से पहले से तो बंदिश लगा रखी थी, तो ये सब करके इसका इंडिपेंडेंट एक रोल प्ले करता है। इसके साथ ये भी है कि एर्दोगान मुस्लिम ब्रदरहुड का एक हिसाब से हिस्सा है और इस्लामिक आइडेंटिटी को प्रमोट करता है और ये बहुत जनवादी अंदरूनी इसकी नीति है नहीं, वो हम जानते हैं। पर अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में वो नेटो के साथ इस वक्त नहीं है और इसीलिए बहुत ऐसे दूसरों देशों के साथ है जो कि नेटो प्रेमी इस वक्त नहीं है, चाहे वो ब्राज़ील हो, चाहे वो साउथ अफ्रीका हो, तो चाहे
अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति के हिसाब से। हम्म। और यूक्रेन युद्ध में भी उसने रूस के साथ जो मध्यस्थता और बातचीत और खासतौर से गेहूं को लेकर जो पूरी बहस चली थी उसमें एक भूमिका अदा की थी।
तो बिल्कुल उसका वो भूमिका रहा है। और जो भूमिका जिसके बारे में सोच रहे थे लोग, इसका इलेक्शन में असर पड़ेगा, वो है अर्थक्वेक की। अब जानते हैं कि काफ़ी बड़ा भूकंप हुआ था जो इस पूरा इलाके को काफ़ी क्षतिग्रस्त किया, काफ़ी लोग यहाँ मरे, इमारतें गिरी, शहर में, शहर ख़ास तौर से शहरी इलाकों में काफ़ी नुकसान हुआ।
जी।
तो इस इलाके में लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे, सोच रहे थे एर्दोगान का नाराज़ होंगे, क्योंकि यहाँ पर बिल्डिंग कोड्स वगैरह की काफ़ी वायलेशन हुई है, भ्रष्टाचार के एक बहुत बड़ा दाया दायरा यहाँ देखने को मिला, जिसके वजह से लोग सोच रहे सोच रहे थे कि एर्दोगान पे इसका, इस इलेक्शन में इसका आँच आएगा।
कि लोग नाराज होंगे। हम्म।
वो चुनावी क्षेत्र का वो देखेंगे, अगर इस चुनाव, इस मैप को देखेंगे तो आप देखेंगे इस इलाके में एर्दोगान की पार्टी जो है वही जीती है, और इसीलिए इस इलाके में जितना इम्पैक्ट इलेक्शन का शायद भूकंप डाल सकता था वो नहीं हुआ है।
हम्म। वैसा पड़ा नहीं। हम्म।
इसीलिए काफ़ी गाली भी लोग दे रहे हैं, इतना बड़ा भूकंप हो, हो गया, इतने लोग मर गए, फिर ही आपने एर्दोगान को वोट दिया। तो ये कॉन्ट्रडिक्शंस तो इलेक्शन में आप जानते ही होता है, क्योंकि हमारे यहाँ भी आपको यह होगा और जब कोरोना उस
हम्म। कोरोना में कोरोना में गंगा से लेके सब कुछ लाशों से पट गई, लेकिन फिर सरकारें वहीं आ गईं।
देखा और डिमोनेटाइजेशन, नोटबंदी, तो इलेक्शंस की जो डायनेमिक्स होती है एक बिंदु पे नहीं होती है, वहाँ यहाँ भी वही देखने को मिल रहा है।
नोटबंदी।
पर यह है कि एर्दोगान बरकरार रहेंगे और Turkey की अंदरूनी स्थिति क्या होगा, ये लार्जर जो जियोपॉलिटिक्स की पिक्चर है वो भी उस पर भी देखना पड़ेगा।
हम्म। क्योंकि बहुत ही अहम जगह इस समय Turkey है और लगातार नीचे इथोपिया, जब पिछले दिनों हमने सूडान पे चर्चा की थी तब भी Turkey का जिक्र आया था, तो दूसरे ढंग से अपनी एक अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में पहल भी कर रहा है Turkey.
और दूसरी बात जो है कि यहाँ की जो politics के अलावा इकोनॉमी कैसे संभालेंगे वो देखनी पड़ेगी, क्योंकि इकोनॉमिक स्थिति इस वक्त दुनिया की वो भी एक क्या कहेंगे एक फ्लूइड स्थिति में है। डॉलर से क्या रिश्ता होगा, दूसरे करेंसीज पे क्या होगा, तो एक्सटर्नल अकाउंट जो है वो कैसे चलेगी लोगों की, ट्रेड किसके साथ किसकी होगी, इन सब चीज़ों में भी Turkey का एक भूमिका होगा और दुनिया का असर Turkey पे पड़ेगा।
जी। हम्म।
तो ये देखनी पड़ेगी चुनाव के बाद राजनीति में इसमें क्या फ़र्क पड़ता है Turkey का।
जी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति को समझने के लिए बहुत जरूरी है जियोग्राफी को समझना, नक्शों को समझना, क्योंकि नक्शों से पता चलता है कि एक देश का दूसरे देश से क्या संबंध है और उसकी राजनीति में जो खलबली आई है वह क्या है। चाहे मामला pakistan का हो या मामला Turkey का हो, इन दोनों देशों के भीतर जिस तरह की टसल चल रही है, जिस तरह की राजनीतिक लड़ाई चल रही है और खास तौर से हमारा पड़ोसी देश pakistan जिस तरह से एक बड़े राजनीतिक संकट के मुहाने पे खड़ा है, यह हम सब के लिए गहरी चिंता का विषय है। आपसे अपील है, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए न्यूज़ क्लिक, पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।